हेलो दोस्तों स्वागताब सभीका मुराड अकेडमी के यूट्यूब चैनल पर और आज हम बात करने जा रहे हैं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021 जो की हाल ही के अंदर रिलिज की गई है यह बहुत ही महत्यफूर्ण इंडेक्स है जो की हर एक कॉम्क्रेटिव एक्जाम के लिए हर एक अख्जाम के अंदर यह पूछी जाती है तो चलिए देखते हैं इसके बारे में पहले तो यह जान लेते हैं कि ग्लोबल UP इनोवेशन इंडेक्स जो कि किसी देश के लिए कैसे निकाले जाती है कि Global Innovation Index उस आदार पर निकाले जाती है कि उस देश के अंदर कितनी Technology है कितना उसका Technology के अंदर उसका विकास हो रहा है साइंस के अंदर कितना आगे बढ़ रहा है और वो कितना कार्वन का कार्वन का रिड्यूज कर रहा है वैस सोलर सोलर नार्जेश पर कितना डिपेंड इन सबी चीजों को देखते वह है इंडेक्स निकाले जाती है तो याद रखेगा Global Innovation Index 2021 जो कि अभी कुछी दिन पहले रिलिज की गई है यह जो रिलिज करता है वह वीपो वर्ल्ड इंट इंटेलेक्ट्ट्ट प्रोपर्टी और्गनाजेशन यह है इसको रिलिज करता है वीपो वीपो जो कि यूएन की एक यूएन की एक सबसीडरी कमपनी है जिसके दोवारा World Intellectual Property Organization के दोवारा यह निकाले जाती है ठीक है अब इसके बारे में बात कर लेते हैं पहले वीपो के बारे में तो वीपो के बारे में बात करें तो World Intellectual Property Organization ठीक है इनका जो स्थाफना विती इसकी स्थाफना 1967 के अंदर हुए थी ठीक है दोस्तों वीपो इजे Specialized Agency of UN यह United Nations की एक Agency है ठीक है प्रोमोट दा प्रोटेक्शन ओफ आईपी ठ्रो आउट ओफ वर्ल्ड तो याद रखेगा जो इनोवेशन इंडेक्स 2021 रिलीज की गई है यह किस के द्वारा रिलीज की गई है तो वीपो के द्वारा ठीक है 2021 की रिलीज की गई है अब चलिए बात करते हैं वीपो कि नद्डेक्स वीपो के वारे में तो वीपो के अनुसार में सबसे टोप इस्तन प्राप्ट किया है वह यह यह देश हैं थीक है भारत की देख लिए इस परगाढ चाही है इन्वेशन इंडख्स के अंदर भारत सुधार करते जा रहा है 2019 में 52 वे इस्थान पर रहा था 2020 के अंदर यह 48 वे रेंग पर था भारत 2020 के अंदर ठीक है और 2021 के अंदर अब भारत की रेंग हो गई है 46 तो याद रखेगा important है 46 भी रेंग 2021 के अंदर भारत की innovation index के अंदर आई है ठीक है global innovation index वीपो के डाइरेक्टर आपको याद रखने की ज़रू रहत है क्योंकि अभी यह global innovation index जारी गया गया तो उसके बारे में आपको पता होना चीए पहले तो वीपो इसको रिलीज करता है इनोवेशन index को ठीक है डारेक्टर जनरल है डारेन तांग याद रखेगा डारेन तांग इसके डारेक्टर जनरल है इंप्रूविंग ओन इनोवेशन ठीक है 46 वी रेंग है 2021 के अंदर बारत की और 48 वी रेंग थी 2020 के अंदर दो रेंग काम को हमको फाइदा हुआ है याद रखेगा इसके अंदर शुटेजलेंड शुडन यूएस यूके कोरिया यह एक टॉप फाइप दीस है जुन्होंने इनोवेशन इंडेक्स के अंदर शांदार प्रदसन किया है हमारी जो स्ट्रेंट है है इंजिनिरिंग के अंदर है साइंस इंजिनिरिंग इंडिया इस स्ट्रेंट ठीक है यह देख लिए इस प्रकार से हम इनोवेशन जो टेक्मोलोजी के अंदर है वो दीरे दीर हम बढ़ रहे हैं दोजार इकीश के अंदर हमारी रैंक है 96 ठीक है पिछले 6 सालों के अंदर हम 35 इस इस इसतान आगे बढ़ चुके हैं हमने इंप्रूब्ट किया है पिछले 6 सालों के अंदर ठीक है दोस्तों एक बार ओर देख लेते हैं कि तो ग्लोफल इनोवेशन इंडेक्स Global Innovation Index 2021 वीपो जारी करता है याद रखेगा वीपो World Intellectual Property Organization ये UN की Subsidory एक Agency है वीपो की स्थापना 1967 के अंदर की गई थी याद रखेगा इंपोर्टांटा 1967 वीपो की स्थापना की गई थी UN की एक Specialist Agency है जो Protection of IP Throughout of the World ठीक है ये टॉप Southern Land है, Southern है, US है, Northern Land है, UK है, Korea है ये सबी ये सबी Top 5 देश है इसके अंदर ठीक है तो याद रखेगा टॉप भी Southern Land ने Innovation Index के अंदर top किया है ये भी गई डारेक्टर है, Darren Tong और भारत की रेंग याद रखेगा 26 भी है 2021 की, 2020 के भी याद रखेगा 48 दो स्थानों का बारत को फायदा हुआ इस साल यह देख लिए 2021 और 2020 में अटारीश थैंकि दोस्तों कैसा लगा अमारे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए शेर कीजिए धन्यवाद